दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपके घर पे जो डॉग है वो भी बहुत अच्छे होंगे। साथियों, मैं दीनदयाल ramawat आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब परिवार में हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हम हमारे चैनल के डॉग सेक्शन में हमेशा किसी न किसी वीडियो में रोज डॉग से जुड़ी हुई कोई ना कोई जानकारी, किसी न किसी समस्या का समाधान, किसी न किसी बीमारी के इलाज, लक्षण, कारण, उपचार, ये सब आप तक लेके प्रस्तुत होते हैं। उसी प्रकार से साथियों, आज मैं डॉग में होने वाली उल्टी, जो कि एक सामान्य सी बात है, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाए तो ये डॉग के लिए खतरनाक भी साबित हो सकती है। तो साथियों, आज के इस वीडियो में मैं डॉग में होने वाली उल्टी के पूरे के पूरे विश्लेषण को लेकर प्रस्तुत हुआ हूं। तो आइए साथियों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जिनके भी घर पे डॉग हैं उनको उल्टी से तो परेशान होते हुए आपने देखा ही होगा, क्योंकि उल्टी डॉग में होना आम बात है, लेकिन अगर ये ज़्यादा हो जाए तो ये खतरनाक रूप भी ले लेती है। तो इसका हमें सभी को पूरा का पूरा नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी ये उल्टी किस कारण से हुई है। अगर आपको कारण का पता हो तो आप आसानी से उसका इलाज कर सकते हैं। तो साथियों, कारणों का मैं आपको पूरा का पूरा विश्लेषण बताने जा रहा हूं, जिनमें पहला जो कारण है वो है अटपटा खाना खाने से, या फिर हम खाने में अचानक से बदलाव कर देते हैं, या मान लीजिए एक्सपेरिमेंट के तौर पर कई भाई अपने डॉग के साथ एक्सपेरिमेंट भी करते हैं कि ये खिलाते हैं, देखिए खाता है कि नहीं खाता है, खाता है तो कैसे, कितना खाता है, पचता है कि नहीं पचता। तो एक्सपेरिमेंट के तौर पर भी कई बार हम अटपटा खाना उसको खिला देते हैं, जिसकी वजह से भी उल्टी होने लग जाती है। इसके अलावा साथियों, कई बार जो खाना कुत्ते को रुचिकर नहीं लगता हो उसकी वजह से भी वो उल्टी कर देता है। और उल्टी करने के लिए साथियों कई बार वो घास खाता है, यानी डॉग जब घास खाता है तो इट मीन्स वो उल्टी करने वाला है। घास खाने से भी उसको उल्टी होती है। इसके अलावा कई बार जो हम किसी भी अज्ञानवश कोई जहरीला खाना या तो हम दे देते हैं या फिर डॉग कहीं से खा लेता है, तो उसकी वजह से भी डॉग को उल्टियाँ होने लग जाती है। साथियों, डॉग के पाचन तंत्र में जलन यानी गैस्ट्रो सिस्टम में जो इरिटेशन होता है उसकी वजह से डॉग को उल्टी होती है। और उस इरिटेशन के लिए कई प्रकार के इन्फेक्शन भी जिम्मेदार है, कई प्रकार की एलर्जी कुत्ते को हो जाती है, किसी भी खाने से एलर्जी हो जाती है तो उसकी वजह से भी ये जलन हो जाती है। इसके अलावा साथियों, कई प्रकार के जो पाचन संबंधी रोग है जो डॉग्स में होते हैं, उनके लिए हमने अलग से वीडियो तैयार किया है, वो भी आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो पाचन संबंधी जो कई प्रकार के रोग हैं उनकी वजह से भी डॉग को उल्टी हो जाती है। इसके अलावा अगर डॉग के पेट में वर्म्स हैं यानी कीड़े हैं तो उनकी वजह से भी ये जो गैस्ट्रो सिस्टम में इरिटेशन है वो हो जाता है। तो साथियों, इसके अलावा कई प्रकार के और भी कारण हैं, जैसे मौसम में बदलाव हो जाता है, सर्दी या ज़्यादा जब गर्मी होती है, यानी कि ठंड लग जाती है तो भी उल्टी हो सकती है, लू लग जाती है तो भी डॉग को उल्टी हो सकती है। साथियों, कोई ना कोई अगर फॉरेन बॉडी डॉग के शरीर में है तो उसकी वजह से भी डॉग को उल्टी हो सकती है। फॉरेन बॉडी की वजह से गैस भरती है और गैस भरने से उल्टी हो जाती है। इसके अलावा साथियों, कई बार हम डॉग को लंबी ट्रेवलिंग करवा देते हैं गाड़ी में, तो लंबी ट्रेवलिंग से भी गैस भरने की वजह से उल्टी हो सकती है। कई बार अमूमन ये भी देखा गया है कि डॉग अगर खाने पे टूटता है एकदम से, अगर खाने पे एकदम से टूटता है और एकदम से तेज़ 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 खाता है तो उसकी वजह से भी उल्टी हो सकती है। तो उसके लिए साथियों आप क्या करें कि जो खाना उसको दे रहे हैं उसको आप प्लेट में दें। बाउल में जब देते हैं तो वो जल्दी जल्दी खा लेता है, जबकि प्लेट में दें तो वो इजीली धीरे धीरे खाएगा और ये उल्टी की शिकायत नहीं। साथियों, डॉग में जब उल्टी होती है तो उल्टी को दूर करने के लिए, ठीक करने के लिए मैं आपको दो घरेलू उपाय बताने जा रहा हूं, जो कि रामबाण उपाय हैं। और ये दोनों नुस्खे हमने बहुत सारे कुत्तों पे आजमाए हैं, बहुत ही अच्छा इनका रिजल्ट है। जिसमें से जो पहला फॉर्मूला है उसमें हमें तीन चीजें लेनी है। पहली जो तीन चीज है वो है नींबू का रस, यानी नींबू का रस हमें प्लेट में चार या पांच बूंद लेना है। इसके अलावा साथियों हमें इलायची लेनी है, जो छोटी इलायची होती है वो हमें एक इलायची लेके हमाम दस्ते में अच्छी तरह से कूट लेना है। डॉग बड़ा है तो आप दो भी ले सकते हैं। दो इलायची लेकर के आप अच्छी तरह से हमाम दस्ते में कूट लें और उस नींबू के सत में, नींबू का जो पानी है, सॉरी, नींबू के पानी में आप मिला दें। और इसके साथ अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप आधा चम्मच शहद मिला दें। और शहद जब आधा चम्मच मिला दें, इसको अच्छी तरह से कटोरी में हिला करके और आप अपने डॉग को पिला दें, तुरंत उल्टी में आराम मिल जाएगा। और ये जो नुस्खा है वो हमें हर दो या तीन घंटे से डॉग के लिए रिपीट करना है ताकि उसको जल्दी से जल्दी आराम मिल जाए। दूसरा साथियों जो नुस्खा है उसमें हमें दो चीज़ें लेनी है। पहली चीज़ है अदरक, यानी आप थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ले लें, उसको अच्छी तरह से हमाम दस्ते में कूट करके एकदम से पीस लें। पीसने के बाद उसमें भी हमें आधा चम्मच शहद मिलाना है और वो शहद और अदरक आप अपने डॉग को दें, इससे भी डॉग को जो उल्टी हो रही है उसमें बहुत जल्दी आराम मिलेगा। साथियों, डॉग को जब उल्टी होती है तो उसके शरीर में बहुत जल्दी डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी होने की संभावना रहती है। तो आप अगर उल्टी हो रही है तो उल्टी की शिकायत देखते ही आप अगर हमारे ये घरेलू नुस्खा इस्तेमाल करें तो डॉग को तुरंत आराम मिल जाएगा। लेकिन इनसे अगर आराम नहीं मिलता है तो आप जल्द से जल्द नज़दीकी पशु चिकित्सक से संपर्क करें, अपने पेट से संपर्क करें और उसका अच्छी तरह से इलाज करवाएं। इसके अलावा साथियों जो भी कारण मैंने आपको ऊपर बताए हैं वो सारे के सारे जो कारण हैं उन कारणों को देख करके आप उसका ट्रीटमेंट करें, वो कारण ना हो इसके लिए आप उपाय करें। यानी कि हमारे डॉग को सर्दी ना लगे, लू ना लगे, हम अटपटा चार अटपटा उसको खाना ना खिलाएं और उसको जो भी हम खाना दे रहे हैं उसको अच्छी तरह से जांच कर लें कि किसी भी प्रकार का कोई पेस्टिसाइड्स वगैरह अंदर नहीं है, यानी खाना जहरीला तो नहीं है। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान करके और अपने कुत्ते की जो उल्टी है उसको रोक सकते हैं। तो साथियों, कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कर दें और जो भी भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की जानकारियाँ हम हमारे चैनल के डॉग सेक्शन में लगातार लेके आते रहते हैं। तो साथियों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अलग जानकारी के साथ नेक्स्ट टाइम। धन्यवाद।